सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, अक्सर हम ये भजन सुनते हैं, मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है, करते हो आप सतगुरु मेरा नाम हो रहा है। इन पंक्तियों को सुनने मात्र से असीम सुकून मिलता है। मेरा काम मेरी कृपा से हो रहा है, इसमें अहंकार है, अभिमान है, घमंड है। मेरा काम आपकी कृपा से हो रहा है, इसमें समर्पण है, समर्पण अपने मन का अर्पण है, आकांक्षाओं इच्छाओं का त्याग है। समर्पण किया नहीं जाता, जीवन में यह घटित होता है। जिस तरह एक बीज अपना अस्तित्व मिटाकर अपने आप को मिट्टी में समर्पित कर देता है, तो फिर वह एक विशाल पेड़ बनता है। उसी तरह सतगुरु की कृपा से जब अभिमान खत्म हो जाता है, मिट जाता है, तो वह परमात्मा का ही रूप बन जाता है। आपकी कृपा में स्वयं को पीछे रखने का भाव प्रमुख है कि आप आगे आगे चलो, मैं आपका अनुसरण करता हूँ। मैं आगे चलूं और आप आगे चलें, हम दोनों में बहुत अंतर है। मेरी दृष्टि सीमित है, मेरी अंतर्दृष्टि कमजोर है, मेरी दिशा अपूर्ण है। मैं ना भीतर देख पाता हूँ, ना दूर दे तक बाहर देख पाता हूँ। इसलिए मेरे पथ भ्रमित होने का डर बहुत गहरा है। आपकी कृपा ही मेरा सहारा है। आपकी कृपा से का भाव परमात्मा सतगुरु दातार की कृपा से है। आप में प्रभु समाया हुआ है, इसलिए सुकून है, तसल्ली है, धैर्य है। जहाँ विनय है वहाँ आप हैं। आप में कान्हा की बांसुरी की मधुर ध्वनि है जो मन की मधुरता को कायम रखती है। आप में भगवान श्री राम जी के धनुष के टंकार है जो जो कई तरह के डर से मुक्त करती है। आप में सर्वशक्तिमान सर्वेश्वर निरंकार है, जिसका आधार लेकर सूरज, चांद, सितारे सभी रोशन है। आपका आधार मेरी रक्षा और पालना के लिए पर्याप्त से भी बहुत ज़्यादा है। मेरे सहित सभी प्राणियों की देख संभाल प्रभु आपकी दया कृपा पर ही निर्भर है। कृपा और दया में एक सूक्ष्म सा अंतर है। दया में दीनता है, कृपा में विनम्रता है। संतों ने कहा है, धर्म ना दया समान और दया धर्म का मूल है। सतगुरु की कृपा से इंसान अपने आप को एक छोटे बच्चे की तरह सहज और डर से मुक्त पाता है। शिशु डर से मुक्त है क्योंकि वह दुनिया की सबसे सुरक्षित जगह अर्थात अपनी माँ की गोदी में है। वह मंद मंद मुस्कुरा रहा है। बाहर से देखने में उसकी मुस्कुराहट का कोई साफ अर्थ नहीं दिखता, पर वह अकारण नहीं मुस्कुरा रहा है। उसकी मुस्कुराहट का सहारा सतगुरु निरंकार की कृपा है। प्रभु आप ही सबकी संभाल और रक्षा करते हैं। पिछले दिनों खाड़ी देशों में भयानक भूकंप आया, सब कुछ तहस नहस हो गया और सारे मकान भी तहस नहस हो गए। कहते हैं एक बच्चा मिला जो एक बड़े से पत्थर के नीचे छोटी सी जगह में एकदम सुरक्षित लेटा हुआ था। बचाने वाले जब उसे उठा रहे थे तब भी वह मुस्कुरा रहा था, मानो कुछ हुआ ही ना हो। उस समय प्रभु आप ही उसकी रक्षा कर रहे थे। आपके अनंत नाम है, स्थान बदलता है, भाषा बदलती है और आपके नाम बदल जाते हैं। ईश्वर, अल्लाह, गॉड, वाहेगुरु अलग अलग नहीं, एक ही सर्वव्यापी सर्वशक्तिमान परम सत्ता के अनेकों नाम हैं। नाम के साथ साथ नामी को जानने का प्रयास जिज्ञासा है। आपकी कृपा से मेरे जिज्ञासा तेज हुई और आपके मिलने का काम आसान हो गया। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज sampuran hardev vani में फरमाते हैं, पर परम पुरुष है नाम तेरा, तू दिव्य गुणों का दाता है, रहता है आनंद मगन वो जो तुझसे जुड़ जाता है। जो प्रभु का सहारा ले लेता है वो हर समय खुशियां ही खुशियां मानता चला जाता है, उसे किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहती है। वो हर प्रकार के डर से मुक्त हो जाता है क्योंकि उसे पता है कि मैं अपने सतगुरु निरंकार की गोद में हूँ। हमें जीवन में वह व्यक्ति अक्सर याद आते हैं जिनकी आत्मीयता और प्रेम भरी बातों ने हमारे जीवन को आनंदित किया है। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज का संपूर्ण जीवन प्रेम और अपनत्व से भरा हुआ था। वह गुणों की खान थे। उनकी सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि वह बहुत ही दयालु स्वभाव के थे और बहुत ही उनके अंदर सहनशीलता थी, विशालता थी। इतने विशाल थे कि पिता पर घात करने वाले को भी क्षमादान दे दिया और सहनशील इतने कि सामने वाले के भावों का स्वयं से भी ज्यादा ख्याल रखा। आज वही विनम्रता, वही उदारता, वही सहनशीलता हम सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज के अंदर देख रहे हैं। यह इनकी असीम दयालुता नहीं है तो और क्या है, जो साध संगत की भावनाओं को सम्मान देते हुए हर स्थान पर जा जाकर सबको प्यार बांट रहे हैं। कहा जाता है भगवान श्री राम जी को शबरी ने झूठे बेर खिलाए नहीं, झूठे बेर नहीं मीठे बेर खिलाए। यही तो प्रेमा भक्ति है। द्वापर में विदुर जी की पत्नी ने भगवान श्री कृष्ण जी को केले के छिलके खिलाए। यह प्रेम की पराकाष्ठा थी। इस युग में हमने देखा है सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज की कल्याण यात्रा के दौरान लखीमपुर समागम संपन्न होने के बाद महापुरुषों ने जलपान की व्यवस्था की। सतगुरु माता जी को इतना नजदीक पाकर सभी बहुत खुश हो रहे थे कि एक सेवादार बाउल में रसगुल्ला लेकर आए और बड़े आदर भाव से सतगुरु माता जी को भोग लगाया, जिसे सतगुरु माता जी ने सभी को बांट कर सबको आनंदित भी कर दिया। सतगुरु का पंतव भाव देखकर सभी महापुरुष हैरान रह गए। घटना छोटी है, संदेश बहुत बड़ा है। अवतारी महापुरुषों के सुकृत्य एक से होती हैं। सतगुरु माता जी का अमृत वचन है, ब्रह्म ज्ञान में जहान है, बीज में पूरा वृक्ष विद्यमान है। ब्रह्म ही इस संसार का यथार्थ स्वरूप है और यही जानने योग्य है। कण कण में परमात्मा है, पर जिस मन में हर पल निरंकार का वास है, उसे हर व्यक्ति में निरंकार का ही रूप दिखाई देता है। ऐसे गुरसिख के कर्म और बोल दोनों भक्ति की महक से भरे हुए होते हैं। कोरोना काल में जहां विश्व लॉकडाउन के दलदल में फंसा था, उस समय भी वर्चुअल संगतों का उपहार संगतों को प्राप्त हुआ। उस समय वैश्विक विसंगतियों में जी रहा संसार कितनी मुश्किलों से गुजर रहा था। ऐसी विषम परिस्थिति में भी सतगुरु ने हमारी संभाल को ठीक वैसे ही किया जैसे गाय का शिकार कर रहे शेर से बचने के लिए गाय ने दलदल में छलांग लगा दी, पीछे शेर ने भी छलांग लगा दी। अब दोनों फंसे हैं। गाय ने कहा, मेरा मालिक मुझे दलदल से निकाल लेगा, लेकिन तेरा क्या होगा? तेरा तो कोई मालिक ही नहीं है। गाय का मालिक आया और उसे दलदल से निकाल लिया। गाय ने कहा, जिनकी संभाल करने वाले होते हैं वो हर परिस्थिति में सुरक्षित रहते हैं। सतगुरु ने भी हमें लॉकडाउन के दलदल से ठीक ठाक सुरक्षित निकाला है। और इसी तरह निरंकारी ज्ञान जो है, भीतरी दुनिया का ज्ञान है, इसके नियम संसार से बिल्कुल अलग हैं। तुम ब्रह्मज्ञानी हो जाओ तो किसी को अज्ञानी नहीं बनना पड़े। तुम्हारे पास सिमरन का नाम धन बढ़ जाए तो दूसरा गरीब नहीं हो जाएगा, क्योंकि तुम्हारी ऊंचाई किसी को नीचा नहीं दिखाती। अंदर की दुनिया में कोई स्पर्धा नहीं है ही नहीं, और बाहरी दुनिया बिना स्पर्धा के चल ही नहीं सकती। सतगुरु की सिखलाई हमें सत्संग की ओर लगातार सचेत करती है। एक बार ब्रह्म ज्ञान लेने का मतलब यह नहीं कि मुक्ति निश्चित है। अंतिम सांस तक ज्ञान पर टिकने से ही मुक्ति संभव है। ज्ञान पर टिकने से ही मुक्ति संभव है। इसलिए सतगुरु हमें हर पल यही समझाते हैं कि हमने सत्संग करते चले जाना है। संत कबीर जी भी सहज भक्ति का मार्ग बताकर भगत का जीवन आसान बनाना चाहते हैं। कबीर दास जी भगत को दुख सुख से परे परम पद की ओर ले जाना चाहते हैं और कहते हैं कि गुरु के प्रताप से एक बार जब प्रभु में लगन लग जाती है तो दिन प्रतिदिन वह बढ़ती ही जाती है, फिर सहज समाधि लग जाती है और इस अवस्था में हर काम सेवा और हर चलना परिक्रमा हो जाता है। संत कबीर जी अपनी अवस्था बयान करते हुए कहते हैं कि अब जो कुछ कहूँ वह मान, वह जो कुछ कहूँ वह नाम, जो सुनूं, जो कुछ कहूँ वह नाम, जो सुनूं वह सिमरन, जो खाऊं पीऊं वह पूजा है। ऐसे में घर और वीराना एक समान हो जाता है, दुई का भाव मिट जाता है। खुले नैनों से हंस हंस कर हरि परमेश्वर का सुंदर रूप निहारता हूँ। मन नाम सिमरन में लग जाने के कारण मन की मैली भावनाएं खत्म हो जाती हैं, मैली वासनाएं खत्म हो जाती हैं। उठते बैठते ऐसा ध्यान लग जाता है जो कभी टूटता ही नहीं है। गुरु की कृपा से पहले मैंने इसे स्वयं अनुभव किया, और तब इसे शब्दों में प्रकट किया। हर भगत के लिए यही प्राप्त करने योग्य अवस्था है। साधो सहज समाधि भली कि गुरु की कृपा से ही सिमरन होता है, गुरु की कृपा से ही सत्संग होता है, गुरु की कृपा से ही सिमरन होता है। इसलिए जब तक जीवन में गुरु नहीं आता तब तक इंसान का पार उतारा नहीं होता। इन विचारों द्वारा हमें यही समझाया गया है कि इस ब्रह्म ज्ञान में सारा संसार समाया हुआ है, इसलिए हम सतगुरु को खुश करके अपना ये जन्म सुहेला, लोक सुखी और परलोक सुहेला कर लें। यही सतगुरु के चरणों में सभी के लिए मांग मांगती है दासी। सच्चे बादशाह आप जी समर्थ हो, आप जी घट घट वासी हो, आप जी कण कण में हो, पत्ते पत्ते में हो, डाली डाली में हो, हर जगह हो, आप जी हर एक घट की जानते हो। इसलिए सच्चे बादशाह सभी को अपने चरणों से लगा के रखना, किसी को भी अपने चरणों से कभी भी दूर ना करना। कहते हैं चरणों से अगर दूर हो जाते हैं तो फिर दुख ही दुख मिलते चले जाते हैं, और जब सतगुरु की कृपा हो जाती है तो फिर वही बात आती है कि सतगुरु की कृपा से सब काम हो रहा है, मेरे सतगुरु की कृपा से ही सब सुकून मिल रहा है, सब काम हो रहा है। करते हो आप और हमारा नाम हो रहा है। आप बैठ के पर्दे ओले अकलानु हैरान करे। ये सतगुरु सच्चा पातशाह बुद्धि भी यही देता है, काम भी यही करता है, लेकिन ये घट चुन लेता है किस घट से मैंने कौन सा काम करवाना है, ये अपना नाम नहीं होने देता है। ये ऐसा परम दयालु कृपालु सर्वशक्तिमान ये हमें परमात्मा मिला है। हम अपने आप को बहुत ही भाग्यशाली समझते हैं कि सतगुरु ने हम पर अपनी अपार कृपा की और हमें चरणों से लगाया है। आज संगत जी ये विचार करते हुए बहुत सी गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा कर देना। और सतगुरु का हम बारंबार शुक्राना करते हैं, आप साथ संगत माँ का भी शुक्राना करते हैं जिन्होंने अपने चरणों से लगाया हुआ है। और निरंकार का शुक्राना तो हर पल हो ही रहा है। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.